आज मैं बनाने जा रही हूँ आम के खट्टे मीठे कलौंजी, जो खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट है और इसे आप हफ़्ते भर तक फ्रिज में भी रख कर खा सकते हैं। इसे रोटी पराठा किसी के साथ भी आप खाएँ और इसे हम छील लेते हैं। तो यहाँ पर हमने पाँच पाँच आम लिया है। तो यहाँ पर हमने आम को छील लिया है। तो इसे हम चार भागों में काट लेते हैं। तो यहाँ पर हमने इसे काट लिया है। ये देखिए, मैंने इसे लंबे लंबे टुकड़ों में काटा है और यहाँ पर हमने तेल को गर्म होने के लिए रख दिया है। तेल मैंने सरसों का डाला है। तेल गर्म हो गया तो इसमें हम डालेंगे एक चम्मच पचफोरन और थोड़ा सा पचफोरन को हम पकने देंगे। तो इसमें हमने दो लाल मिर्च डाला है और एक तेज़पत्ता को दो भाग में तोड़कर डाला है। थोड़ा सा मैंने यहाँ पर कुटा हुआ लहसुन डाला है। अच्छे से इसे मिला लेते हैं। अब हम इसमें आम को डाल देते हैं और इसे हम अच्छे से मिला लेते हैं दो तीन मिनट तक। तो यहाँ पर हमने अच्छे से इसे मिला लिया है। ऐसे दो मिनट के लिए हम ढक्कन से ढक देते हैं। तो दो मिनट हो गया है। वापस से हम इसे फिर से मिला लेते हैं।
तो इसमें हम डालेंगे मसाला। तो इसमें मैंने आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाला है और आधा चम्मच मैंने यहाँ धनिया पाउडर डाला है। और यहाँ पर थोड़ा सा मैंने लाल मिर्च का पाउडर डाला है और अच्छे से हम मसालों को मिला लेते हैं। तो यहाँ पर हमने अच्छे से मसालों को मिला लिया है। तो इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। थोड़ा सा मैंने यहाँ पर काला नमक डाला है, इससे इसका टेस्ट है जो काफ़ी ज़्यादा अच्छा आता है। और इसे हम अच्छे से मिला लेते हैं। यहाँ पर हमने अच्छे से मसालों को मिला लिया है। इसमें हम डाल रहे हैं मीठा। अगर आपके पास मीठा नहीं है तो मीठा की जगह आप चीनी भी डाल सकते हैं। और अच्छे से हम मिला लिए हैं तो इसे पाँच मिनट के लिए हम मीडियम गैस पर पकने देंगे। यहाँ पर पाँच मिनट हो गया है और ये देखिए, ये अच्छे से मीठा है जो घुल गया है। तो इसे हम वापस से मिला लेते हैं और इसमें हम डालेंगे ड्राई फ्रूट। तो यहाँ पर हमने काजू और किशमिश डाला है। आप अपने मनपसंद ड्राई फ्रूट इसमें डाल सकते हैं। तो ये तैयार हो गया है। तो इसे हम आपको सर्व करके दिखाते हैं। गैस को मैंने बंद कर दिया है। तो ये देखिए मेरा कलौंजी बनकर तैयार हो गया है। तो इस रेसिपी को घर पर आप ज़रूर ट्राई करना और ये आपको खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। Thank you.